Hello everyone, welcome to this channel ZOOLOGYNOTES। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी snake venom and their toxic effect. मैं हेडलाइन में बस स्नैक वेनम लिखूंगा, आप चाहे तो आप पूरे हेडलाइन को लिख सकते हैं snake venom and their toxic effect. ये बहुत ही इजी टॉपिक है, मतलब मैं आप जो आपको नोट्स में दिखाऊंगी वो बहुत ही ईजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है, आपको याद बहुत जल्दी हो जाएगा। तो क्या होता है snake venom? First introduction. Snake venom is a kind of highly evolved saliva which the snake uses to both click as well as digest its prey. Snake venom क्या होता है? सो तो स्नैक वेनम जो होता है एक तरह का डेवलप्ड लार होता है जिसका यूज जो होता है स्नैक अपने शिकार को मारने के लिए या फिर अपने खाना को पचाने के लिए करता है। Snake venom is a clear transparent pale yellow और straw colour fluid having a specified gravity of 1.03 to 1.07। क्या होता है स्नैक वेनम जो होता है एक तरह का बहुत, स्नैक वेनम का कलर क्या होता है एक तरह वेनम मतलब जहर, वो जहर जो होता है वो एकदम क्लियर और ट्रांसपेरेंट, मतलब एक दूसरे के पार में जैसे वाटर को कैसे एक से एक मतलब एक साइड से दूसरे साइड हम लोग देख सकते हैं कोई भी चीज़ को, तो उसका कलर कैसा होता है तो पेल येलो कलर का होता है या फिर पुलाव का कलर जैसा होता है ना उसी तरह का वो फ्लूइड का कलर होता है। और इसका ग्रेविटी कितना होता है तो 1.03 से लेकर 1.07 तक का इसका ग्रेविटी होता है। The pH of the venom varies in different species. Example, in Russell viper, pH is 5.8, while that of cobra venom is 6.6. इसका जो वेनम का जो पीएच होता है वो डिफरेंट मतलब अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग उसका पीएच होता है। जैसे कि एग्जांपल के लिए रसल्स वाइपर जो हो गया उसका पीएच 5.8 होता है जो एसिडिक नेचर में होता है। While that of cobra venom जो कोबरा होता है उसका 6.6 होता है, मतलब इसका बेसिक नेचर में आता है इसका। It is a protein in nature, contains many enzyme. ये जो वेनम जो होता है वो बेसिकली वो प्रोटीन इन प्रोटीन होता है और बहुत सारे एंजाइम को कंटेन करता है, जैसे प्रोटीज हो गया, फॉस्फेटेज हो गया, ये और भी बहुत सारे जो प्रोटीन होते हैं प्रोटीन एंजाइम उनको ये कंटेन करते हैं। वेनम इज थर्मोमोलेवाइल, ये जो सॉरी वेनम इज थर्मोलेवाइल, प्रोनाउंसिएशन में गलती हो सकता है, स्पेलिंग गलत नहीं है उसके लिए सॉरी। जो वेनम जो होता है वो थर्मोलेवाइल होता है, मतलब होता है कि ये जो होता है जो वेनम जो होता है ये हीट, हीट के द्वारा ये डीएक्टिवेट हो सकता है, डीएक्टिवेट मतलब ये हीट के द्वारा ये खत्म हो सकता है। Types of snake venom. Snake venom कितने तरह का होता है? Some of different types of snake venom are as follow. Snake venom basically अगर आप किसी बुक में देखेंगे तो किसी में 4 बताएगा, किसी में 5, मतलब किसी में 3 बताएगा या फिर कहीं कहीं 2 बताएगा। मैं यहाँ पे 3 बताऊंगी, वो तीनों आपको एग्जाम में लिखना होगा। First neurotoxin, second hemotoxin and third cytotoxin. First neurotoxin क्या होता है? The word neurotoxic comes from its effect on the nervous system. Neurotoxic जैसा कि इसका नाम से ही आप समझ सकते हैं, इसका बेसिकली इसका किस वर्ड से आ रहा है तो न्यूरॉन से आ रहा है, मतलब ब्रेन्स का जो बेसिक यूनिट जो होता है न्यूरॉन, उस वर्ड से आ रहा है। The word neurotoxic come from its effect on the nervous system. ये नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करता है, नर्वस सिस्टम को ही अटैक करता है, इसलिए इसका, इस वेनम का नाम क्या है, तो ये न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है। ये क्या कहता है, neurotoxic venom essentially act as a poison to the nervous system. ये किसके लिए जहर का काम करता है, तो हमारे जो नर्वस सिस्टम जो होता है उसके लिए एक तरह का पॉइजन का काम करता है। The nervous system depend on the neuro, neurotransmitter and neurotransmitter receptor to send signal between the brain and our bodies. Nervous system depend किस पे करता है, बेसिकली वो डिपेंड होता है न्यूरोट्रांसमीटर में और न्यूरोट्रांसमीटर रिसेप्टर में, और जो क्या काम करता है, तो हमारे ब्रेन और बॉडी के बीच एक तरह का सिग्नल या फिर मैसेज को पहुंचाने का काम करता है। When neurotoxic venom is introduced into the body, it quickly causes problem. जब न्यूरोटॉक्सिक वेनम जब हमारे बॉडी में आता है, जैसा होता है ना कि कोई स्नैक बाइट कर दिया, न्यूरोटॉक्सिन का न्यूरोटॉक्सिक किस पाया जाता है, तो बेसिकली ये कोबरा में पाया जाता है। और अगर कोबरा आपको बाइट किया तो उसमें आपको न्यूरोटॉक्सिक वेनम मतलब न्यूरोटॉक्सिक जहर आपका बॉडी में किया तो वो सबसे पहले वो इफेक्ट क्या करेगा, तो नर्वस सिस्टम को बहुत जल्दी वो इफेक्ट करने लग जाता, मतलब नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करता है और आपके बॉडी में प्रॉब्लम देखने को मिलता है। Neurotoxic venom can reduce the production of neurotransmitter, severely disrupting process in the nervous system. Neurotoxic venom जो होता है वो आपके न्यूरोट्रांसमीटर जो न्यूरोट्रांसमीटर का जो प्रोडक्शन होता है उसको वो मतलब होता है ना कि उसको कम करने लग जाता है, जिससे क्या होता है नर्वस सिस्टम डिस्टर्ब हो जाता है, मतलब वो बेसिकली वो मैसेज पहुंचाने में वो मतलब वो ठीक से काम नहीं कर पाता, ठीक से किसी भी सिग्नल को किसी भी मैसेज को पहुंचाने में वो मदद नहीं कर पाता है न्यूरोटॉक्सिक वेनम अगर आपके बॉडी में जब जाता है तो। इसके क्या क्या इफेक्ट होता है, तो पैरालिसिस हो सकता है, कन्वल्शन और रैपिड मसल्स ट्विचिंग हो सकता है और डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग। अगर न्यूरोटॉक्सिक वेनम अगर आपके बॉडी में होगा तो सबसे पहले क्या होगा, तो आपको पैरालिसिस हो सकता है, आपको रैपिड मसल्स मतलब जो मसल्स जो होते हैं, मसल्स जो होते हैं उसमें खिंचाव हो सकता है, या फिर आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकता है। सेकेंड है cytotoxic venom. Cytotoxic venom affect the cells that make up tissue, organ and muscles in our body. Cytotoxic, cyto में सेल, सेल जो होता है ये साइटोटॉक्सिक वेनम जो होता है सबसे ज़्यादा इफेक्ट किसको इफेक्ट करता है, तो ये हमारे बॉडी में जो सेल्स होता है उसको उसको इफेक्ट करता है। और सेल क्या करता है, सेल बहुत सारा सेल मिलकर टिश्यू बनाता है और टिश्यू मिलकर ऑर्गन बनाता है। तो बेसिकली अगर ये सेल को डैमेज करेगा तो मतलब टिश्यू डैमेज होगा, और टिश्यू डैमेज होगा मतलब किसी ऑर्गन को डैमेज कर रहा है या फिर मसल्स हमारे बॉडी के मसल्स को डैमेज कर रहा है, तो ये किसको इफेक्ट करेगा, तो सेल को इफेक्ट करेगा। Cytotoxic venom work quickly to kill and damage the body cell. Cytotoxic venom जो होता है बहुत ही जल्दी ये काम करने शुरू करता है, मतलब इसका जहर का असर बहुत जल्दी होने लग जाता है। इफेक्ट क्या क्या हो सकता है, severe pain, swelling area surrounding bite, necrosis. इसका क्या क्या इफेक्ट देखने को मिलेगा, तो बहुत ज़्यादा पेन होगा, जिस जगह पे काटा होगा वहाँ पे सूजन हो जाएगा और नेक्रोसिस हो सकता है। नेक्रोसिस का मतलब होता है ब्लड सप्लाई, सेल का डेड हो जाना, सेल डेड कर जाना किसकी वजह से, तो ब्लड सप्लाई की कमी के कारण डेड, सेल का डेड होना नेक्रोसिस कहलाता है। तो इस, इसमें आपका इफेक्ट नेक्रोसिस हो सकता है।
थर्ड है हेमोटॉक्सिक वेनम। हेमोटॉक्सिक वेनम क्या होता है? तो hemotoxic venom poisons the circulatory system और blood stream. Hemo hem means blood, hemotoxic जो मतलब होता है हेम मीन्स ब्लड, मतलब ये बेसिकली किसको इफेक्ट करेगा? तो ब्लड को करेगा। Hemotoxic venom poisons the circulatory system और ब्लड स्ट्रीम। ये क्या करता है? ये एक तरह का जहर का काम करता है। किसके लिए? तो हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के लिए या फिर ब्लड स्ट्रीम के लिए। Once hemotoxic venom enters the blood stream it begins to attack and kill red blood cell. जब ये वेनम हमारे बॉडी में आता है तो क्या करता है, वो ब्लड स्ट्रीम में इंटर करके ये अटैक करता है हमारे रेड ब्लड सेल्स को। Effect of hemotoxic venom typically take longer to affect the victim than neurotoxic और साइटोटॉक्सिक वेनम। ये जो इफेक्ट होता है हेमोटॉक्सिक वेनम का, ये बहुत लंबा टाइम लेता है इफेक्ट करने में। किसके मुकाबले? विक्टिम के बॉडी में किसके मुकाबले? तो एक न्यूरोटॉक्सिक और साइटोटॉक्सिक वेनम के मुकाबले। इसमें इफेक्ट क्या क्या देखने मिलेगा, क्या क्या आपको लक्षण देखने मिलेगा? स्वेलिंग होगा, उसके इंटरनल ब्लीडिंग होगा, हेमरेज होगा और नेक्रोसिस होगा। हेमरेजिंग का मतलब होता है बॉडी के अंदर ब्लीडिंग होना। Types of venomous snake. Venomous snake जहर वाले जो जिसकी बॉडी में पॉइजन होता है वो स्नैक कितने तरह के होते हैं? तो वो भी तीन तरह के होंगे। New first neurotoxic snake. Most snake with neurotoxic venom are in the Elapidae family. ज़्यादातर जो न्यूरोटॉक्सिक जिसके मतलब जिसके पास न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है वो सब क्या होता है, ज़्यादातर इलेप्टी फैमिली से वो बिलोंग्स करते हैं, जो इलेप्टिस कहलाते हैं। Elapids और snakes with neurotoxic venom can be found in Asia, Australia, Africa, North and South Africa. ये सब इलेप्टिस या फिर स्नैक जो जिसके बॉडी में न्यूरोटॉक्सिक वेनम जैसे कि कोबरा हो गया, ये सब मोस्टली ये कहाँ पाए जाते हैं? तो एशिया, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, एशिया में पाए जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, अफ्रीका में पाए जाते हैं, नॉर्थ और साउथ अफ्रीका, ये सब में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। इंडिया में भी पाए जाते हैं बस कुछ। Cytotoxic snake, snakes with cytotoxic venom are most commonly found in Asia and Africa. ये जो स्नैक है ये ज़्यादातर पाए, ये कहाँ पाए जाते हैं? एशिया में पाए जाते हैं और अफ्रीका में पाए जाते हैं। इसका कॉमन एग्जाम्पल है black mamba. Third hemotoxic snake. Most snake with hemotoxic venom are viper and are in the family Viperidae. ये जो स्नैक है क्या होता है, ये हेमोटॉक्सिक वेनम, ये इसमें ज़्यादा, इसमें क्या आता है तो इसमें वाइपर्स आते हैं और इसका फैमिली क्या होता है, वाइपेरिडी। आप किसी भी फैमिली को लिखते हैं तो उसको हाईलाइट करके लिखिए। और इसका कॉमन एग्जाम्पल क्या होगा तो eastern diamond back rattle snake, commonly इसको रेटल स्नैक कहा जाता है। ये आपका हेमोटॉक्सिक स्नैक में आता है। आपको इसमें एक फिगर भी ड्रॉ करना है वेनम में, मतलब स्नैक वेनम में, लेकिन वो फिगर मेरे पास अभी नहीं है, तो कल या फिर कल मैं कोशिश करूँगी वो फिगर मैं आपको कम्युनिटी में दे देने का। फिलहाल ये मेरे पास नहीं है, आप थ्योरी बस कर लीजिएगा। कोशिश करूँगी अगर आज मुझे मिल जाता तो आज मैं दे दूँगी, लेकिन कल तक मैं दे दूँगी। बाकी आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट कीजिए।